नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Ab classes में आपका स्वागत है। आज का सब्जेक्ट है Automobile engineering, जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूं thermosyphon cooling system, जिसकी आज मैं थ्योरी समझाऊंगा। यहां पर जो डायग्राम बना हुआ है इसको बड़ा करके इसकी working समझाऊंगा। आपको सिर्फ क्या करना है, वीडियो पूरा देखना है, जो भी मैं समझा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना है और वीडियो अंत में लाइक करना है। अब चलते हैं आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो जो यहाँ पर लिखा हुआ thermosyphon cooling system, यह water cooling system का एक टाइप है। तो पहला वर्ड हमें क्या याद रखना है, thermosyphon cooling system water cooling system का एक टाइप है। तो जैसा कि हमने पढ़ाया था water cooling system के अंदर जो हमारा इंजन होता है उसके अंदर जो फ्यूल जलने से हीट जनरेट होती है, जिससे इंजन हमारा गर्म होता है, उसकी हीट को कंट्रोल करने के लिए, इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए हम क्या करते थे, water cooling system के अंदर वाटर को पूरे इंजन के अंदर पाइपों के थ्रू या जो भी हमारे जैकेट रहते हैं, वाटर जैकेट रहते हैं, उनके थ्रू सर्कुलेट कराते थे, जिससे हमारा क्या होता है, इंजन के टेम्परेचर मेंटेन होता था। लेकिन जो water cooling system था हमारा, उसके अंदर जो हम वाटर सर्कुलेट कराते थे वाटर जैकेट, वाटर जैकेट के अंदर, वह एक पंप के थ्रू कराते थे। इसके थ्रू, एक वाटर पंप के थ्रू। लेकिन thermosyphon cooling system में हम जो वाटर सर्कुलेट कराते हैं वह कैसे कराते हैं, नेचुरल तरीके से, मतलब विदाउट पंप की सहायता से। तो पहला वर्ड हमें क्या याद रखना है, thermosyphon cooling system के अंदर हम जो वाटर सर्कुलेट कराते हैं इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए, वह नेचुरल तरीके से कराते हैं बिना किसी पंप की सहायता से। तो पहला आपको याद रहेगा, बिना किसी वाटर पंप की सहायता से thermosyphon cooling system के अंदर हम वाटर को सर्कुलेट कराते हैं। अब दिमाग में क्वेश्चन यह आता है कि ये कैसे सर्कुलेट होता होगा, जो हमारा thermosyphon cooling system है वह इंजन के अंदर वाटर। तो क्या होता है, जो हमारा कोल्ड वाटर होता है, ठंडा वाटर होता है, वह रेडियस, रेडिएटर से कहाँ जाता है, इंजन के अंदर जाता है। तो इंजन के अंदर जाता है तो क्या होता है, ये ध्यान से समझें। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, टॉपिक का नाम थर्मोसाइफन, ठीक है। थर्मोसाइफन, थर्मो का मतलब क्या होता है, हीट। क्या होता है, थर्मो का मतलब हीट, मतलब उसको गर्म करके। साइफन मतलब होता है ट्यूब, ठीक है, मतलब वाटर को गर्म करके ट्यूब के अंदर से फ्लो कराते हैं। ध्यान से समझें क्या होता है, जो हीट का मतलब यहाँ पर होता है जो हमारा कोल्ड वाटर इंजन के अंदर जो जैकेट लगी रहती है उसके अंदर जाता है, जो वाटर जैकेट रहती है, इंजन ट्यूब बोलते हैं, ट्यूब के अंदर से जाता है। जब इंजन का टेम्परेचर अधिक होता है, वाटर कोल्ड होता है, तो जो हमारा वाटर है वह गर्म होने लगता है। क्या होता है, वाटर हमारा गर्म होने लगता है। जब वाटर गर्म होता है तो उसकी डेंसिटी कम होने लगती है। क्या होता है, वाटर गर्म होता है तो उसकी डेंसिटी कम होने लगती है। ऐसा भी बोल सकते हैं कि वह थोड़ा थोड़ा गर्म होके भाप में कन्वर्ट होने लगता है, मतलब वाटर हल्का होने लगता है, डेंसिटी कम होने लगती है।
उस डेंसिटी कम होने के कारण क्या होता है, वह तेजी से आगे की ओर बढ़ता है, पाइप में आगे की ओर फ्लो हो जाता है। वह आगे की ओर फ्लो होता है तो जि, जिसकी डेंसिटी जितना भी वाटर रहता है वह जितना ज़्यादा गर्म होता जाता है उसकी उतनी ज़्यादा डेंसिटी कम होती जाती है और आगे की ओर पाइप में फ्लो हो जाता है। और आगे की ओर जब पाइप में फ्लो होता है तो फिर से वह रेडिएटर के ऊपर टॉप पे पहुंच जाता है और टॉप से जब नीचे को आता है तो उस दौरान जो रेडिएटर के अंदर एयर फ्लो होती है उससे वह वाटर कॉन्टेक्ट करके फिर से कोल्ड वाटर में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब अपनी हीट को एक्सचेंज कर देता है एयर के थ्रू और फिर से वह उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, डेंसिटी बढ़ जाती है। वह फिर से क्या होता है, फिर से जैकेट के अंदर आता है और फिर से इंजन के अंदर जाता है तो उसकी हीट को एब्जॉर्ब करता हुआ गर्म होता है, डेंसिटी कम हो जाती है। इस तरह ये पूरा सर्कुलेशन चलता रहता है। अब इसको और अच्छे से समझने के लिए, ठीक है, क्या करेंगे, थ्योरी आप यहाँ पर जो भी लिखी है उसको पढ़ के आप लिख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। हम इसकी वर्किंग समझा रहे हैं इस डायग्राम के थ्रू, जिससे आप और अच्छे से इसकी वर्किंग समझ सकें और इसको एक्सप्लेन कर सकें। तो यहाँ पर एक एक पार्ट समझा, ये रेडिएटर कैप लिखा हुआ है। रेडिएटर कैप मतलब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, वाटर को नीचे भर सकते हैं। ये लिखा हेडर टैंक, हेडर टैंक मतलब ऊपर का जो हिस्सा है उसको हेडर टैंक बोलते हैं, ठीक है। ये लिखा रेडिएटर, ये रेडिएटर बना हुआ है यहाँ पर देख रहा है। रेडिएटर का काम क्या है, इसके अंदर जो भी वाटर फ्लो होता है वह अपनी हीट एक्सचेंज करता है। हीट एक्सचेंज किससे करता है, एयर से, क्योंकि एयर क्या आता है, इसके बीच में एयर फ्लो होती है सामने से, तो एयर इसके बीच में जो भी हमारे फिन्स वगैरह रहती हैं, ठीक है, वह इससे टकराती हैं और वहां से क्या वाटर हीट एक्सचेंज करता है। तो एक किस्म का हीट एक्सचेंजर का काम करता है रेडिएटर। नीचे बॉटम टैंक, बॉटम टैंक मतलब क्या होता है, जो ऊपर से नीचे को वाटर आता है तो बॉटम नीचे की ओर आया था, तो इसलिए इसको बॉटम टैंक बोलते हैं, यहाँ पर भर जाता है। ड्रेन प्लग लगा हुआ है जिससे हम वाटर को बाहर निकाल सकते हैं। ये बॉटम हॉज लिखा हुआ है, यहाँ पर बॉटम हॉज मतलब पाइप है और ये टॉप हॉज मतलब ऊपर का पाइप है, ठीक है। ये इंजन ब्लॉक एक एग्जाम्पल के लिए लिया है कि इस तरह कैसे काम करेगा, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके अंदर क्या करते हैं, वाटर भर देते हैं। किसके अंदर, रेडिएटर के अंदर, जो आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है, सभी गाड़ियों में भरते होंगे, जिसमें भी वाटर की जो जिसमें भी वाटर का वाटर Cooling system का उपयोग करते हैं, ठीक है। लेकिन जो नेचुरल तरीके से जो वाटर कूलिंग यहाँ पर सर्कुलेट होता है वह पुरानी गाड़ियों में यूज किया जाता था, इसमें पुराने मॉडल होते हैं उनमें यूज किया जाता था। आप देखते थे कि इसमें वाटर कमी नहीं होने देते, वाटर कंटिन्यू थोड़ी थोड़ी देरी पर भरते रहते हैं, इससे इसमें वाटर कमी ना हो और हमारा इंजन गर्म ना हो, ऐसी पुरानी ही गाड़ी में किया जाता था, ठीक है। तो आप ध्यान से सुने, हम वर्किंग समझा रहे हैं। इसके अंदर हमने क्या किया, वाटर भर दिया। जब वाटर इसके अंदर भरा हुआ है, हम इंजन को स्टार्ट करेंगे। जैसे इंजन को स्टार्ट करेंगे तो वाटर क्या होता है, फ्लो होने स्टार्ट हो जाता है। फ्लो कब होता है, जब वाटर गर्म होता है। फ्लो कैसे होता है, ये नीचे वाला बॉटम टैंक जहां पर लिखा हुआ है यहाँ पर वाटर भरा था, यहाँ से जो बॉटम हॉज है उसके थ्रू कहाँ, अब इसमें जो जो हमने बताया इंजन के चारों ओर क्या बनी जाती है, जैकेट ट्यूब टाइप्स की बनी जाती है। उन ट्यूब्स के अंदर क्या होता है, वाटर फ्लो होता है। एग्जाम्पल के लिए ले लिया एक दो तीन चार, ये क्या है, सिलेंडर है, इनके आसपास क्या ट्यूब्स बनी हुई, वाटर जैकेट बनी हुई, उसमें क्या हो रहा है, वाटर फ्लो हो रहा है। तो यहाँ से ये एरो दिख रहा है, ये क्या हो रहा है, वाटर फ्लो हो रहा है। ये वाटर चारों तरफ से इंजन की चारों ओर जो भी जैकेट या हमारी ट्यूब्स बनी है उसमें वाटर फ्लो हो रहा है। अब वाटर फ्लो होगा तो जी हमारे इंजन सिलेंडर है, इनमें क्या होगा, हीट जनरेट होती है क्योंकि फ्यूल जलता है इनके अंदर, हम जानते हैं, है इंटरनल कंबशन होता है, तो इंटरनल कंबशन इंजन के अंदर क्या होता है, फ्यूल इंजन के अंदर जलता है। जब फ्यूल इंजन के अंदर जलेगा, जो भी पेट्रोल डीजल है, तो उससे क्या होगा, हीट जनरेट होगी, हमारा इंजन गर्म होगा। इंजन गर्म होगा तो उसकी कॉन्टेक्ट में हमारा क्या आ रहा है, वाटर आ रहा है। गर्म इंजन के कॉन्टेक्ट में वाटर आ रहा है तो वाटर भी गर्म होने लगता है। तो वाटर जब गर्म होता है तो जो वाटर यहाँ पर दिख रहा है ये गर्म होगा, वह क्या होगा, ऐसा बोल सकते हैं थोड़ा थोड़ा भाप में कन्वर्ट हो जाता है, या ऐसा भी बोल सकते हैं उसकी डेंसिटी कम होने लगती। जब डेंसिटी कम होने लगती तो वह उड़ने लगता है, ऐसा बोल सकते हैं, वह फ्लो होने लगता। ठीक है, ठीक है, फ्लो होगा तो क्या होगा, जैसे हम कोई वाटर गर्म करते हैं ना, देखें बर्तन वगैरह गर्म करोगे तो वह ऊपर को उठने लगता है, जो गर्म होता है वह ऊपर को अपने आप उठने लगता है, वो बाहर निकलने की कोशिश करता है। वही इस इसमें होता है, मतलब डेंसिटी कम हो जाती है उसकी। ठीक है, डेंसिटी कम होती है तो ऊपर को उठेगा, ऊपर को उठेगा तो अब जहां पर जगह मिलती है वह उधर की ओर जाता है। तो उसको जगह के लिए हमने क्या यहाँ पर एक पाइप बना रखा, टॉप होज लिखा हुआ है। अब ऊपर की जहां से यहाँ पर जगह मिली तो यहाँ से ऊपर की ओर जाएगा, ऊपर की ओर जाएगा तो हमने यहाँ पर क्या हेडर टैंक लगा रखा है। हेडर टैंक मतलब ऊपर का टैंक, जहां पर हॉट वाटर गर्म वाटर यहाँ पर आ जाएगा। जब यहाँ पर आएगा तो ये नीचे की ओर फ्लो करने के लिए हमने क्या ट्यूब्स बना रखी है रेडिएटर के अंदर, उसके अंदर से नीचे की ओर आएगा। जब इसके अंदर नीचे की ओर आएगा तो नीचे की ओर यहाँ से और यहाँ तक जब पहुंचता है, इस दौरान क्या होता है, यहाँ पर ये रेडिएटर किससे हीट यहाँ पर फ्लो होती रहती है, हीट से मतलब बाहर की, सॉरी क्या एयर फ्लो होती है, एयर फ्लो होती है, एटमॉस्फेरिक एयर फ्लो होती है, तो एटमॉस्फेरिक एयर से ये वाटर यहाँ से यहाँ तक जब फ्लो होता है, इस दौरान ही क्या करता है, एयर जो हमारी बाहर की है एटमॉस्फेरिक एयर, उससे कांटेक्ट कर लेता है, उससे कांटेक्ट होता है, ये एयर इसमें जो फिन्स लगी रहती हैं जो रेडिएटर में, ठीक है, उनके बीच में एयर भर जाती है, तो उससे क्या होता है और अधिक अच्छी से अच्छी इसको क्या हीट एक्सचेंज करने का मौका मिल जाता है, और क्या होता है वाटर का टेम्परेचर कम हो जाता है। जब वाटर का टेम्परेचर कम होता है उसकी डेंसिटी बढ़ जाती है, वह क्या होता है फिर से नेचुरल वाटर में बदल जाता है। यहाँ पर आते आते बॉटम टैंक में क्या होता है वह नेचुरल वाटर हो जाता है, जैसा मैंने भरा हुआ था। वह जब यहाँ से फिर आ जाता हो तो फिर से क्या होता है, फिर से वह आगे की ओर फ्लो होगा, आगे की ओर फ्लो होगा तो वह फिर से इस तरह नॉर्मल साइकिल चलती रहती है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा जैसा मैंने समझाने की कोशिश की। ठीक है, बहुत ही सिंपल था, जैसा मैं बताता हूँ कि आपको सिर्फ क्या करना है, नॉर्मल जैसा मैंने समझाया वैसा ही आपको एक्सप्लेन करना है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट होता है कि हम जो थ्योरी बताते हैं ऊपर जो लिखी हुई है उसको थोड़ा सा आपको एक दो बार पढ़ना पड़ेगा, आप इसको एक्सप्लेन करना है, और कुछ नहीं करना, जितना मैंने लिखा सिर्फ उतना ही आपको एक्सप्लेन करना है। तो ये डायग्राम आपको समझ में आ गया, मैंने आपको बहुत अच्छे समझाने की कोशिश की, ये थ्योरी मैंने बता चुका हूँ। ठीक है, ये थ्योरी भी आपको क्या करना है, लिखना है। तो आप देख सकते हैं ना, बहुत नेचुरल तरीके से इसको लिखा हुआ है।
Automobile engineering की बहुत सारी वीडियो मैं डाल चुका हूं, यदि आपने अभी तक वह नहीं देखी तो मैंने क्या एक प्लेलिस्ट बना रखी है Automobile engineering के नाम से, जिसमें जाकर आप देख सकते हैं। और बहुत सारी वीडियो Automobile engineering से रिलेटेड वह आप नीचे देखेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सभी वीडियो की लिंक दे रखी है, वहां से भी जाकर आप देख सकते हैं। और बहुत सारे हमारे न्यू फ्रेंड्स हैं, तो वह लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, क्योंकि मैं देखता हूँ वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकॉन पर क्लिक भी कर लें, जिससे कि इस तरह के वीडियो मैं जब भी अपलोड करूंगा इसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। यदि आज का वीडियो पसंद आता तो लाइक भी कर दें। Thank you friends.